Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. दत्तक अधिनियम यानी बच्चों को गोद लेने का कानून इस उद्देश्य से बनाया गया था कि निस्संतान दंपतियों को संतान सुख और उत्तराधिकारी पाने का हक तथा अनाथ हो गए बच्चों को इसके ज़रिए माता-पिता का प्यार दिलाया जा सके। मगर इस कानून का लाभ उठा पाना इतना आसान नहीं है, क्योंकि इसमें गोद लेने संबंधी नियम और शर्तें कुछ जटिल हैं। इन्हीं जटिलताओं के कारण विदेशी नागरिकों को भारत में बच्चा गोद लेते समय अनेक परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मगर जो दंपति सारे नियम और शर्तों को पूरा करते हैं, उन्हें भी अगर अनापत्ति प्रमाण पत्र हासिल नहीं हो पाता तो उस पर ऐतराज़ स्वाभाविक है। ऐसी ही शिकायतों को लेकर दिल्ली उच्च न्यायालय में गुहार लगाई गई कि केंद्रीय दत्तक ग्रहण संसाधन प्राधिकरण यानी कारा की तरफ से कोई न कोई बाधा उपस्थित की जा रही है। लोगों को अनापत्ति प्रमाण पत्र के बजाय समर्थन पत्र दिए जा रहे हैं। इस पर उच्च न्यायालय ने कहा है कि विदेशी नागरिकों को बच्चा गोद लेने संबंधी प्रक्रिया को जटिल नहीं बनाया जाना चाहिए। जिन देशों से गोद लेने संबंधी अंतर्राष्ट्रीय समझौते हैं, उन देशों के नागरिकों को इस प्रक्रिया में अधिक नहीं उलझाया जाना चाहिए। अदालत ने यह निर्देश शिकायत के पक्ष में उपलब्ध कराए गए प्रमाणों के आधार पर दिया है। इस संबंध में कारा के उच्च अधिकारी को तलब भी किया है। अपील करने वालों की तरफ से कहा गया कि अनापत्ति प्रमाण पत्र प्राप्त करने के लिए उन्हें काफ़ी पैसा खर्च करना पड़ रहा है, उसके बावजूद उन्हें समर्थन पत्र ही दिया जा रहा है। दरअसल बच्चों को गोद लेने संबंधी नियमों को नियमों में संबंधित प्राधिकार को यह जिम्मेदारी सौंपी गई है कि वे उन्हीं लोगों को बच्चा गोद लेने की अनुमति प्रदान करें जो वास्तव में उनकी उचित देखरेख कर सकें।
पिछले कुछ सालों में ऐसे अनेक मामले सामने आए जिनमें विदेश में रह रहे लोग भारत से बच्चों को गोद तो लेते हैं, मगर उन्हें माता-पिता का प्यार नहीं देते। बच्चों को जो अधिकार मिलने चाहिए वे उन्हें नहीं दिला पाते। कई लोग तो ऐसे बच्चों को बंधुआ मजदूर की तरह घर में रखते और घर के सारे काम उनसे कराते हैं, जबकि दत्तक अधिनियम का मकसद है कि बच्चों को घर का वातावरण उपलब्ध हो सके, उन्हें अच्छी शिक्षा, स्वास्थ्य और बेहतर भविष्य मिल सके। इस लिहाज से कारा अधिकारियों की सतर्कता उचित कही जा सकती है, मगर जो लोग सभी संबंधित नियम कायदों को पूरा करते हों, उन्हें भी परेशान किया जाए तो शिकायत स्वाभाविक है। हमारे सरकारी महकमों में नियम कायदों की आड़ में किसी भी काम को बेवजह अटकाए रखना और फिर रिश्वत लेकर वह काम कर देना कोई छिपी बात नहीं है। ऐसे में जब कोई काम विदेश में रहने वाले किसी व्यक्ति का हो तो सरकारी कर्मचारियों की लार टपकनी स्वाभाविक है। ऐसे लोग यह सोचकर पैसा खर्च करने में गुरेज नहीं करते कि अगर एक काम के लिए उन्हें कई बार आना जाना पड़ा तो कहीं अधिक पैसा खर्च हो जाएगा। मगर यह सिलसिला सहन शक्ति को पार कर गया होगा, तभी अदालत के दरवाजे तक पहुँचा। विचित्र है कि इस प्रवृत्ति के चलते न सिर्फ विदेशों में भारतीय कामकाज के तरीके को लेकर नकारात्मक संदेश जाता है, बल्कि परिवार के प्यार की उम्मीद लगाए बहुत सारे अनाथ बच्चों के सपने भी धुंधलाते रहते हैं। इसमें व्यावहारिक और पारदर्शी प्रक्रिया की दरकार है। सुखदार लोग कानून को कागज का पुर्जा और प्रशासनिक अधिकारियों को अपने हाथों की कठपुतली समझकर कैसे उनका दुरुपयोग करते हैं, इसका जीता जागता उदाहरण है सपा नेता आजम खान द्वारा अपने बेटे अब्दुल्ला आजम के दो जन्म प्रमाण पत्र बनवाने का मामला।
विधायकी के लिए आजमाई तिकड़मों ने आजम खान, उनकी पत्नी तंजीन फातिमा और बेटे अब्दुल्ला को फिर जेल की सलाखों के पीछे पहुँचा दिया है। तीनों को सात साल की कैद हुई है। दरअसल आजम खान ने अपने बेटे अब्दुल्ला को विधायक बनाने के लिए सभी नियम कानून ताक पर रख दिए थे। अब्दुल्ला आजम को 2017 में विधानसभा चुनाव लड़ना था, लेकिन वे इसके लिए जरूरी न्यूनतम आयु सीमा 25 वर्ष की अर्हता पूरी नहीं करते थे। रामपुर नगर पालिका द्वारा जारी जन्म प्रमाण पत्र में उनकी जन्मतिथि 1 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे बताई गई थी, मगर तत्कालीन समाजवादी पार्टी की सरकार में मंत्री आजम खान ने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए लखनऊ से तत्काल दूसरा जन्म प्रमाण पत्र बनवा लिया, जिसमें अब्दुल्ला का जन्म 30 सितंबर 1990 को हुआ बताया गया। इस तरह बेटा विधायक तो बन गया, लेकिन उसके बाद वे कानून के जाल में फंसते चले गए। आजम खान यह जरूर जानते होंगे कि कोई भी नागरिक अगर जानबूझकर कानून का उल्लंघन करता है तो सजा का भागीदार होता है। कानून की नज़र में कोई बड़ा या छोटा नहीं होता। सवाल उठता है कि इसके बावजूद उन्होंने स्वयं ऐसा आपराधिक कृत्य क्यों किया जिसने उनके लंबे सार्वजनिक जीवन को न केवल दागदार किया, बल्कि उनके पूरे परिवार के राजनीतिक सफर पर एक तरह से विराम ही लगा दिया। मंत्री की हैसियत से उनकी जिम्मेदारी तो कानून के रक्षक वाली होनी चाहिए थी, उसके उल्लंघन करने वाले की नहीं। मगर यह आदर्श कितने नेता मानते हैं। दरअसल भारतीय राजनीति में यह सोच मजबूत होती गई है कि जब सत्ता में होंगे तो अवैध लाभ अर्जित करने के लिए कुछ भी करेंगे और कोई उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। हमेशा साफ छवि होने का दावा करने वाले आजम खान भी इसी सोच को आगे बढ़ाते दिखे।
अफसोस की बात यह है कि आजम खान को राजनीतिक पीड़ित बताकर सहानुभूति बटोरने और राजनीति में गहरे पैठ बना चुके भ्रष्टाचार को नज़रअंदाज करने की कोशिशें हो रही हैं, लेकिन अदालती कार्यवाही के दौरान सामने आए तथ्यों से साफ पता चलता है कि यह मामला कहीं से भी राजनीतिक प्रतिशोध का नहीं है। एक अपराध हुआ है और उसमें संलिप्त दोषियों को उनके किए की सजा मिली है। स्टॉप।